नमस्कार, जय जगन्नाथ। आज मैं बना रही हूँ dal dhokli, जिसे कि इंडियन पास्ता भी कहा जाता है। ये गुजरात में बनती है dal dhokli, फेमस डिश है। तो dal dhokli के लिए हमें सबसे पहले चाहिए दाल। मैं ले रही हूँ यहाँ पर अरहर की दाल। अरहर की दाल एक कप ले रही हूँ। मैं सही मेजरमेंट के साथ ही आज आज आपको सिखाऊंगी dal dhokli, तो आपका dal dhokli परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो एक कप दाल को हम सबसे पहले धोएंगे अच्छे से। दो से तीन बार दाल को धो लेंगे। फिर धोने के बाद हमें भिगा के रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहे तो भिगो के भी रख सकते हैं पाँच से दस मिनट तक, लेकिन मैं इसे ऐसे ही बना रही हूँ। दाल को भिगो के रखने से फ़ायदा ये होता है कि दाल बहुत जल्दी गल जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, हम जल्दी जल्दी में बना रहे हैं तो वैसे ही बनाएंगे तो भी एक से ज़्यादा तीन से चार सीटी लगा देंगे तो हो जाएगा। और मैं यहाँ पर ले, ले रही हूँ दाल। दाल डालने के बाद मैं डाल रही हूँ पानी। पानी मैं उसी कप में डाल रही हूँ जिस कप में मैं डाल ली थी। एक कप डाल ली थी और तीन कप पानी डाल रही हूँ। और उसके बाद नमक और हल्दी, स्वादानुसार नमक डालिएगा। फिर थोड़ा सा ऑयल डाली हूँ। डाल के तीन सीटी लगा देंगे इसको। तीन सीटी में ये बहुत ही अच्छे से गल जाता है। अगर आप भिगो के रखे हैं दाल को तो आप दो सीटी से ही बन जाएगा, एक या दो से। तो यहाँ पर ले रही हूँ आटा, गेहूं का आटा ले रही हूँ। गेहूं के आटा में एक कप ही ली हूँ, आप अपने अनुसार ले सकते हैं। तो यहाँ पर बेसन ले रही हूँ मैं, एक बड़े चम्मच बेसन ली हूँ। और बेसन ज़रूर डालिएगा, इसमें क्या है कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आटे में सारे सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले मैं ले रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, हल्दी, रेड चिली पाउडर और हींग और अजवाइन। थोड़ा थोड़ा आप वन फोर टेबल स्पून अजवाइन और हींग ली हूँ और दो टेबल स्पून यहाँ पर तेल डाल रही हूँ। तेल को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे आटे में, हल्का सा मिक्स करके फिर उसमें डालेंगे पानी। पानी धीरे धीरे हल्का थोड़ा थोड़ा डाल के हम गूंथेंगे। इस पानी में एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ज़्यादा पानी हो जाएगा, नरम हो जाएगा आटा। जैसे हम नॉर्मली घर पर गूंथते हैं रोटी के लिए आटा, वैसे ही आटा गूंथ के तैयार करना है यहाँ पर। और ज़्यादा टाइट वाला नहीं नहीं बनाना है हमें। देखिए कितना नरम है, जैसे घर पर बनाते हैं रोटी।
वैसे ही एक बड़ा सा रोटी बनाएँगे। सबसे पहले बड़ा सा रोटी मैं बना रही हूँ। इसको बनाने के बाद मैं इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर दूँगी। आप चाहे तो छोटे छोटे लोइयाँ बना के उसको छोटा छोटा भी बेल सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादा आसान रहता है। एक बड़ा सा बेलने के बाद उसको काट देते हैं तो और उसका शेप भी बराबर आता है, एक एक जैसा शेप आता है। मैं यहाँ पर एक कटोरी से काट रही हूँ, आप चाहे तो कोई कुकी कटर हो तो उसमें भी काट सकते हैं। देखिए ऐसे ही दबा दबा के कोई भी छोटा सा कटोरी होगा घर पर तो उसमें दबा दबा के ऐसे काट देना है। काटने के बाद फिर जो बचे हुए आटा है ना, जो जितना बचा है, फिर से उसको हम फिर से वैसे ही एक रोटी बना के फिर से उसको काटेंगे। जब तक ख़त्म नहीं होता तब तक हम उसको बनाएँगे। फिर देखिए मैं यहाँ पर बना रही हूँ एक फ्लावर जैसा शेप देंगे हम इस आटे को, तो ऐसे ही फ्लावर जैसा दबा देना है। कैसे मैं दबा रही हूँ ध्यान से देखिए। मैं एक रोटी लेना है, छोटे वाले रोटी को, फिर उसको बीच में से इकट्ठा करके दबा देना है। बीच में टाइट से दबाइएगा नहीं तो निकल जाएगा ये। और ये साइड साइड को थोड़ा सा खोल देंगे तो ये फ्लावर जैसा एक शेप आ जाएगा और सुंदर लगेगा। आप चाहे तो इसको बेल के डायमंड या फिर स्क्वायर में काट भी सकते हैं। मैं मैं इसे फ्लावर शेप बनाई हूँ, अच्छा लगता है देखने के लिए। देखिए सारा बना दिया है मैंने, फ्लावर शेप बना दिया है। अब इसको रखेंगे साइड में। और दाल भी देखिए पक गया है, तीन सीटी में पक गया था। इसको ऐसे ही मिला सकते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर dal dhokli के लिए हमें बहुत ही फाइन पेस्ट वाला दाल चाहिए, तो इसलिए ये जो दाल मैशर है ना, उसमें दाल को मैश कर देंगे, या फिर अच्छे से पक गया होगा तो चलेगा। फिर भी मैं यहाँ पर थोड़ा सा मैश कर रही हूँ। देखिए बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है। और ज़्यादा पानी नहीं मिलाना है इसमें, बस इतना ही ठीक है dal dhokli के लिए। ज़्यादा पानी चाहिए तो आपको आप मिला सकते हैं। अब हम दाल में तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल। मैं यहाँ पर रिफाइंड तेल ले रही हूँ, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं। और मैं डाल रही हूँ सरसों, जीरा और मेथी के दाने और खड़े लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग और अदरक और ग्रीन चिली का पेस्ट डाल के अच्छे से भून लेंगे। फिर उसमें डालेंगे हम अदरक को थोड़ी देर थोड़ा सा अच्छा सा खुशबू आने तक भूनेंगे। फिर उसमें डालेंगे Kashmiri red chilli powder. Kashmiri red chilli powder मैं यहाँ पर एक चम्मच ली हूँ और उसमें डाल रही हूँ कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ते को भी मसाले में अच्छे से फ्राई कर देंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद हम डालेंगे यहाँ पर जो उबाल के रखे थे दाल दाल को डाल देंगे सारे दाल को। फिर आप चाहे तो यहाँ पर पतला या गाढ़ा और ज़्यादा चाहते हैं पतला तो पानी भी डाल सकते हैं। लेकिन dal dhokli के लिए इतना ही गाढ़ा दाल चाहिए, ये परफेक्ट बना है। अब देखिए उसमें मैं डाल रही हूँ गुड़, क्योंकि ये थोड़ा सा खट्टा, मीठा और तीखा लग बनने वाला है dal dhokli. तो उसमें आधा टुकड़ा डाल रही हूँ गुड़। आप चाहे तो चीनी भी डाल सकते हैं और उसको अच्छे से मिला देंगे गुड़ को दाल में। फिर एक उबाल आने के लिए छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। फिर हमने जो बनाए थे आटे से फ्लावर, उसको हम डाल देंगे। एक एक करके डालेंगे, वरना ये आपस में चिपक जाएगा और और मिलाते मिलाते टूटने का भी चांस है, इसलिए हम एक एक ही डालेंगे तो अलग अलग रहेगा तो अच्छे से चिपकेगा नहीं आपस में। तो ऐसे हम सारे को डाल देंगे।
सारे ढोकलियों को दाल में डालने के बाद उसको हल्का हल्का चम्मच के सहारे से थोड़ा सा चलाएँगे। ज़ोर ज़ोर से नहीं चलाएँगे वरना ये टूट जाएगा। फिर इसको ढक्कन में, ढक्कन से ढक के पाँच से दस मिनट के लिए पकाएँगे। सारे ढोकलियाँ जब तक पकेगा तब तक इसको ढक के एक उबाल आने देंगे। फिर उसके बाद हम डालेंगे नींबू का रस थोड़ा सा खट्टा के लिए, और मैं डाल रही हूँ धनिया का पत्ता। तो नींबू के जगह आप यहाँ पर इमली भी डाल सकते हैं। खट्टाई के लिए आप चाहे तो नींबू या फिर इमली कुछ भी डाल सकते हैं। अब बन के तैयार हो गया है हमारा dal dhokli. मैं इसको प्लेट में सर्व कर रही हूँ। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और अच्छा बना है। ये पक्के अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसको सर्व करेंगे। गर्मा गर्म इसको खाने में ही अच्छा लगता है। ठंडी, थोड़ा थोड़ा ठंड के मौसम में इसको गर्मा गर्म खाने से बहुत ही अच्छा लगता है। और ये बहुत ही healthy रेसिपी है। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा।
घर पर इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। तो मैं मिलती हूँ फिर दूसरे ब्लॉग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।